बाउजन समाज की हर ख़बर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेट गाइट पीपोल्स वोईस और पेल आइकन दबाए शोग सिद्धार दन्वाद अन्यूप सवापती मोहदे बानवर मैं अपनी पाटी की राष्टिय द्यक्ष आधनिया भेंजी को हिर्दे से आभाब्यत करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस महत्वपूर बिल पर बुलने के लिए अधिकरत किया है मनवर भारत में प्राचीन समय से ही विवादों के निप्टारों को मज्दिस्ता के माध्धम से निप्टाने के परंपरा रही है लेकिन उपसफइब्धि मोधे भारत में संस्तागत, मध्यस्ता की इस्तिती बहतर नहीं है कही मध्यस्त मध्यस्ता की इस्तित्य के बाब campaign भारत में संस्तागत मद्धिस्ता एक नवजात राज बनी हुई है। सिंगापूर इंटरनेशनल अर्विटेशन सेंटर हांग कांग इंटरनेशनल अर्विटेशन सेंटर इंटरनेशनल कोर्ट आफ इंटरनेशनल चेम्बर आफ कामर्स और लंदन कोर्ट आफ इंटरनेशनल अर्विटेशन सेंटर जैसे मद्दिस संस्तानों ने अपने आधुन नियमों कार की संगठित संरचना उतकर्ष्ट प्रसासनिक साहता और बुन्यादी रहाचे के मार्द्यम से पार्टियों के बीच में विश्वास प्राप्त करने का काम किया है इसके लाब पार्टियां अपने फाइदों से अच्छी तरह जानती है जैसे मद्यस्तों के अपने पैनलों पर निपुड़ता निर्दारित फीर संरचनाए और मद्यस्ता की करवाई के आयोजन और समय पर आच्राड लगाए सभी संस्तानों को विविनिस्तों पर सरकारी साह से लाब मिलता है और सोस्त प्रत्योक्तों के माद्यम से दीरे-दीरे विक्सित किया जाता है मनवर नियायलों अपनी सफलता के देखते हुए भारत में संस्ता कि मद्यस्ता को बढावा देने का यह उचिस समय है सभी विक्सित देश निजी विवाद संसादन तंत्र अपना रहे हैं और 95 प्रसत नागरिक एवं बाड़िक विवादों के विश्ट उस्ते पर मद्यस्ता के माद्यम से सुल्जाया जाता है भारत में भी देश में बाड़िक नागरिक विवादों की निप्यारे के लिए पसंदीधा तरीका मद्यस्ता को अपनाने पे जोर देने का काम किया है अंतरफि भ्रवस्च जिग भिवादों के मद्धस्ता के लिए भारत को एक आकरसक गंतब बनाने का यह अच्छा प्रियास इस बिल के मद्यम से किया गया है मन्वर प्रत्मिता के अदारपर अगर हम देखें तो संता कि मद्यस्ता के लिए के जीवन परस्तिक तंत्रगा निर्माल किया जाए तो ये ना सिर्फ निवेशकों के आराम को इस्तर को बढ़ाएगा बलकि अदालतों का बोज भी कम करेगा इसलिए बिस इस्तर पर भारत में एक मद्यस्ता केंडर के रूप में भारत को बढ़ावा देने की स्पहल का स्वागत होना चाहिए इसमें संधे नहीं है कि तुरित नयाई के लिए आर्वी ट्रेशन एक कारगर तरीका सिद्ध है सिद्ध होगा मानवर में मानी मंत्री जी से इस बिल में जो नियुक्ति के संबंद में नियुक्तिय के संबंद में जो प्राधान किया गया जो रचना है इस विदेग की कि तहें जो एंडी आई एसी में साथ सदस सामिन होंगे उम्में एक सदस जो उस्तम नियाले उस्तम नियाले के नियादीस हो सकता है या मद्द्वर्ट के आच्छलर या परसासन में विशेस ग्यान आउनुबर बढला एक पृत सब्थजुब एक था हो सकता है संस्तादत मद्द्धन में परियात ग्यान आउनुबर रखने माई दो प्रतिशफ ब्यक्ति मानवर जो तीसरा है तीन पधें सदस होंगे जो तीन पदेन सर्देस वित्मित्राले से नामित होंगे मानवर इसमें एक संदर प्रकट होता है कि जब चूकि गवर्मेंट के दौरा नामित होंगे और जब गवर्मेंट के दौरा नामित होंगे तो गवर्मेंट के विरोध में के साथ जो विवाद होगा उसमें इनकी पारदर्स्ता पर डाउट होगा मनवर इसलिए आर्विटेटर के चैन और नुक्ती के रूप में अधिक से अधिक पारदर्स्ता पर ध्यान दिया जाए दूसरा मैं मानिय मंत्री जीसे अपने उत्तर के समय ये स्पस कर देंगे तो बड़ी किर्पा होगी कि बर्तमान में मद्दिस्ता से सम्मदित कितने मामले भारत में लंबित है दूसरा क्या मद्दिस्ता केंद्र को सूचना के अधिकार के दारे में लाया जाना चाहिए लाया जाएगा तीसरा मानवर एद्द प्रिस्तापक विदेग ने सहिद्धान्तिक पहलियों को बनाया है फिर भी जो श्री कृस्टना रिपोर्ट के बारे में चर्चा की गई इस विल में उस रिपोर्ट को पूरी तरीके से पूर तरीके से लागू क्यों नहीं किया रहा है मानवर चूकि इस विद्धेक ने भारत की शाक को बढ़ाने के लिए खास्तों से मद्धिस्तों के लिए टुरिज्म को बराबा दिलाने में एक एहम सिद्धोगा ये बिल इसलिए मैं अपनी पार्टी की ओर से इस बिल का समर्तन करते हैं